एक प्रॉब्लम है जो सबको बतानी है और जिनको सॉल्यूशन नहीं पता उनको सॉल्यूशन भी बतानी है। Yo yo so hey yo what's up guys, welcome back in our brand new video. तो देवी और सज्जनों सभी का स्वागत है। तो यार आज की इस वीडियो में तुम लोगों के साथ मैं कुछ विषय पर चर्चा करने वाला हूँ। तो वो जो विषय है वो बहुत ही ज़्यादा गुप्त है, गहरा राज है, जो कि तुम लोगों के संग मैं खोलने वाला हूँ। तो अपने कानों में ईयरफोन डाल लो ताकि ये राज तुम्हारे घर वालों तक ना पहुंच सके। अगर घर वालों तक राज पहुंच गया तो जिस फोन में ये वीडियो देख रहे हो वो फोन तुम तक नहीं रहेगा, मतलब तुम्हारे पास नहीं रहेगा, वो फोन कहीं ना कहीं और चला जाएगा। अब कहाँ जाएगा वो मैं नहीं जानता, अपने घर वालों से पूछ लेना। तो फिलहाल बात करते हैं कि अगर तुम लोग गेम को स्टार्ट करते हो और तुम लोग को आ रही है matchmaking problem, मतलब दो तीन मिनट का मैच मेकिंग होने के बाद तुम लोग का मैच ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाता है, तुम लोग मैच के अंदर घुस नहीं पाते, तो तुम लोग उस प्रॉब्लम को इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो, यही आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो देखो, matchmaking problem आती है बेसिकली दो कारणों की वजह से, जो दोनों के दोनों कारण ही बेफालतू के हैं, लेकिन फिर भी मैं तुम लोग को बताऊंगा। सो देखो, सबसे पहला कारण है कि आप लोग जो भी मोड खेल रहे हो ना, उस मोड में इतने ज्यादा बंदे एक्टिव नहीं है, इस वजह से तुम लोगों का मैच जो है काफी लेट स्टार्ट होता है या फिर मैच जो है स्टार्ट नहीं होता। ये ज्यादातर प्रॉब्लम हम लोगों को क्लासिक में आती है, रैंक मोड में इतनी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन अगर तुम लोगों को फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो बेसिकली इसमें आप लोगों का दूसरा कारण छुपा हुआ जो है आईडी BLACKLIST. और अगर पहले कारण की मतलब सोल्यूशन बताऊंगा ना, तो पहले कारण का सोल्यूशन यही है कि आप लोग 10-15 मिनट ठहर के गेम को स्टार्ट करोगे तो उसके बाद गेम स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन वैसे जो है बंदे ज़्यादातर रैंक मैच खेलते हैं, तो रैंक मैच में आप लोगों को matchmaking problem इतनी खास नहीं आएगी। लेकिन अगर आ रही है तो इसका मतलब है तुम लोगों का आईडी है आईडी BLACKLIST में, मतलब तुम लोगों का आईडी जो है वो BLACKLIST में है। तो अभी तुम लोग अपनी आईडी को BLACKLIST से बाहर कैसे निकाल सकते हो, लेकिन उससे पहले ये जानना जरूरी है कि आखिर तुम लोग का आईडी BLACKLIST में गया तो गया कैसे। तो ये तुम लोग बताओगे तुम लोगों का आईडी BLACKLIST में कैसे गया, मेरे को बताओ। तो देखो, अभी तुम लोगों को पता नहीं होगा तुम लोगों का आईडी BLACKLIST में गया क्या, तो जरा अपने जो पास्ट है ना उसमें ध्यान दियो कि कहीं तुमने कोई हैक, ग्लिच फाइल, कोई एक्स्ट्रा फाइल वगैरह, कूड़ेदान कुछ यूज़ तो नहीं किया। अगर यूज़ किया है तो उसको फ़ौरन अपने मोबाइल से उड़ा दो, क्योंकि अभी तो गरेना ने सिर्फ तुम्हें वार्निंग देने के चक्कर में तुम लोगों का आईडी BLACKLIST में डाला है। लेकिन अगर उनको और ज़्यादा शक हुआ ना तो तुम्हारा आईडी सीधा आसमान में पहुंचा देंगे, मतलब बैन कर देंगे। तो देखो, अगर तुम लोगों ने कोई भी फाइल वगैरह या छोटा मोटा ग्लिच हैक यूज़ किया है तो फ़ौरन अपने फ़ोन को रीसेट कर देना, क्योंकि कई कई बार क्या होता है अपन लोग ग्लिच को मतलब डिलीट वगैरह तो कर देते हैं, लेकिन फिर भी वो जो है कहीं ना कहीं अपने फ़ोन के कोने में छुपा रहता है। इस वजह से जैसे गरेना को वो डिटेक्ट हुआ तो तुम लोग का आईडी BLACKLIST में या फिर बैन भी कर सकते हैं। सो एक बार फ़ोन को रीसेट कर देना अगर कोई भी हैक यूज़ किया है। लेकिन अगर कोई भी हैक यूज़ नहीं किया फिर भी तुम लोगों का आईडी BLACKLIST में चला गया तो इसका मतलब है गरेना ने सस्ते नशे किए। तो तुम लोगों को करना कुछ नहीं, दो से तीन हफ्ते वेट करना है, गरेना तुम लोगों की आईडी को चेक करेगा। हाँ, एक बार फ़ोन को रीसेट कर देना, क्योंकि कई कई बार ऑटोमेटिकली कोई भी ग्लिच फाइल वगैरह डाउनलोड हो जाती है। तुम लोगों को तो पता है यार हैकर्स वगैरह लोगों का, जैसे तुम लोगों ने क्रोम खोला कुछ ना कुछ डाउनलोड ऑटोमेटिकली होने लगता है। तो इस वजह से एक बार फ़ोन को रीसेट कर देना अगर तुम लोगों का आईडी BLACKLIST हुआ है। बाकी दो से तीन हफ्तों तक गरेना वाले ये चेक करेंगे कि तुम लोगों की आईडी में और कोई दिक्कत तो नहीं है। अगर दिक्कत नहीं हुई तो दो तीन हफ्ते के बाद वो ऑटोमेटिकली तुम लोगों की आईडी को अनब्लैकलिस्ट कर देंगे। लेकिन अगर दिक्कत आती है तो दो तीन हफ्तों के बाद तुम लोगों का आईडी बैन कर देंगे। तो इसलिए मैं यही बोलूंगा, घर पे रहें, सतर्क रहें, सावधान रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।